Welcome back friends, ये हमारी video number 36 Python programming series के लिए। और इस सीरीज़ की प्रीवियस वीडियोस में हमने डिस्कस किया था ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के फीचर्स को, और यहाँ पे हमने देखा था क्लास एंड ऑब्जेक्ट क्या है, कंस्ट्रक्टर्स को हम किस तरीके से क्रिएट करते हैं, ऑब्जेक्ट को डिलीट कैसे किया जाता है। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो पूरी जो Playlist है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। और इस वीडियो में एक और कॉन्सेप्ट हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का सीखने वाले हैं जो कि है इनहेरिटेंस। तो स्टार्ट करते हैं। टॉपिक हमारा है इनहेरिटेंस। इनहेरिटेंस तो पहले इस कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पे समझेंगे, देन इसी के जो प्रोग्राम है वो हम प्रैक्टिकली सिस्टम पे करके देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इनहेरिटेंस आपका क्यों यूज़ होता है? इनहेरिटेंस आपका यूज़ होता है रीयूजेबिलिटी ऑफ कोड के लिए, यानी कि अगर आपने एक क्लास को ऑलरेडी क्रिएट कर लिया है या मल्टीपल क्लासेस आपके पास हैं तो उनके जो प्रॉपर्टी है या बिहेवियर है या सिंपली हम बोल सकते हैं उसके अंदर जो डेटा है या मेथड्स हैं या सिंपली फंक्शंस हैं उनको हम एक्सेस कर सकते हैं किसी दूसरी क्लास में भी। यानी कि सिंगल ऑब्जेक्ट से मल्टीपल जो आपकी क्लासेस हैं उनके जो डेटा पार्ट है उसके जो मेंबर्स हैं उनको हम एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे इनहेरिटेंस हमको यूजफुल है रीयूजेबिलिटी, रीयूजेबिलिटी के लिए, यानी कि एक बार अगर आप कोड लिख दिया है आपने तो उसको आप सिंपली इनहेरिट करके आने वाली क्लासेस में भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसका सिंपल सा एग्जांपल है, जैसे कि पेरेंट आपका होता है तो पेरेंट की जो प्रॉपर्टी है या बिहेवियर है वो चाइल्ड के अंदर आती हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे जो पेरेंट क्लास है या बेस क्लास जिसको हम कहते हैं उसके जितने भी फीचर्स हैं वो हम इनहेरिट करके जो बेस क्लास है या चाइल्ड क्लास है उसके अंदर यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अब इनहेरिटेंस के अंदर आपका एक से ज़्यादा क्लासेस इन्वॉल्व होंगी और यहाँ पे मल्टीपल टाइप्स हैं इनहेरिट इनहेरिट करने के। एक तो आपका सिंपल इनहेरिटेंस है, यानी कि इसमें सिंपल एक क्लास ए होगी और इससे हम बी को इनहेरिट करेंगे, यानी कि बी के ऑब्जेक्ट से हम ए के अंदर जितना भी डेटा है जितने भी फंक्शंस हैं उनको हम एक्सेस कर सकते हैं। और दूसरा आपका होता है मल्टी लेवल, यानी कि ए को इनहेरिट किया बी ने, देन बी क्लास को इनहेरिट किया सी ने, तो सी जो क्लास है ये बी के भी जो प्रॉपर्टी एंड फीचर्स हैं उसको एक्सेस करेंगे एंड साथ में ए को भी एक्सेस करेगा। तो ये एक मल्टी लेवल होता है। इसके अलावा यहाँ पे मल्टीपल भी होता है, यानी कि हमारे पास दो क्लास हैं ए एंड बी, और जो सी क्लास है दोनों की ही प्रॉपर्टी को यहाँ पे एक्वायर करती है। तो यहाँ पे अलग अलग है, एक तो आपका सिंपल है जिसमें केवल टू क्लास इन्वॉल्व होंगी, एक आपका मल्टी लेवल है जिसमें अलग अलग लेवल्स पे यहाँ पे चलेगा, एंड थर्ड आपका मल्टीपल है, मल्टीपल यहाँ पे आपका आ गया। तो सिंपल सा है, तो इसका एग्जांपल यहाँ पे हम देख लेते हैं, देन इसी को हम प्रैक्टिकली भी देखने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम सिंपल इनहेरिटेंस को देखें तो मान लीजिए मैंने क्लास ए करके यहाँ पे क्लास क्रिएट कर ली एंड इस क्लास के अंदर मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ। फॉर एग्जांपल डेफ मैं बना लेता हूँ ए क्लास का फंक्शन, यानी कि ए एफ मैं सिंपली इसको लिख देता हूँ एंड इसमें सेल्फ, आप चाहें तो कोई और वेरिएबल भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं सेल्फ के बदले, एंड इसमें मैं प्रिंट कर देता हूँ ये है हमारी फर्स्ट क्लास।
ये हमारी पहली क्लास है। तो इसका अगर हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे तो इस फंक्शन को हम एक्सेस कर सकते हैं। लेकिन अब हम यहाँ पे दूसरी क्लास भी क्रिएट कर देते हैं, क्लास बी, एंड इस क्लास के अंदर सिंपली एक हम फंक्शन बनाते हैं बी फंक्शन, यानी कि दूसरी क्लास का जो फंक्शन है। एंड इसके अंदर भी हम लिख देते हैं सेल्फ, एंड सिंपली हम इसके अंदर प्रिंट करेंगे आपका सेकेंड क्लास, सेकेंड क्लास। तो इनहेरिट करने का तरीका सिंपल है। अगर बी में हमने इनहेरिट करना है तो बी में हम यहाँ पे पैरामीटर दे देते हैं और यहाँ पे हम लिख देते हैं ए। तो ये जो स्टेटमेंट है ये क्या बता रहा है कि जो बी क्लास है इसने ए क्लास के जो प्रॉपर्टी है एंड बिहेवियर है उसको यहाँ पे इनहेरिट किया हुआ है। तो अब हम अगर बी का यहाँ पे ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो वो एक्सेस कर पाएगा ए के प्रॉपर्टी और फंक्शंस को, यानी कि ए को वो एक्सेस करेगा। तो यहाँ पे बी के लिए मान लीजिए टी नाम से मैंने एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे किया बनाया बी क्लास का, तो अगर मैं टी डॉट यहाँ पे ए एफ लिखता हूँ तो ए एफ जो है वो इस क्लास का फंक्शन है, ये भी एक्सेस हो जाएगा। और अगर मैं टी डॉट बी एफ यहाँ पे लिखता हूँ यानी कि जो सेकंड क्लास है तो इसका तो डायरेक्टली ही एक्सेस हो जाएगा क्योंकि ये डायरेक्ट इसी का जो है ऑब्जेक्ट है। तो ये हमारा एग्जाम्पल हो गया सिंपल इनहेरिटेंस का। इसके अलावा मल्टी लेवल इनहेरिटेंस अगर आप करेंगे तो मल्टी लेवल में भी आपका सेम है। मल्टी लेवल के अंदर यहाँ पे इसके बाद आप यहाँ पे बना सकते हैं एक और क्लास यानी कि क्लास सी, एंड इसके अंदर आप लिख सकते हैं बी, यानी कि इसको आपने इनहेरिट किया। एंड अगेन हम यहाँ पे लिखते हैं डेफ फंक्शन बना लेते हैं सी क्लास का, एंड इसमें हम लिख देते हैं थर्ड क्लास, प्रिंट के अंदर इसमें हम लिख देते हैं थर्ड क्लास, थर्ड क्लास। तो इसका अगर हम ऑब्जेक्ट बनाते हैं, फॉर एग्जांपल अभी जो ऑब्जेक्ट है अगर यहाँ पे बी का ना बना के अगर हम यहाँ पे सी का ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो वो भी इन दोनों ही फंक्शंस को एक्सेस कर पाएगा, यानी कि वो बी के फंक्शन को भी एक्सेस करेगा, वो ए के फंक्शन को भी एक्सेस करेगा और सी के फंक्शंस को भी एक्सेस करेगा और डेटा मेंबर्स को भी एक्सेस करेगा। और इसके अलावा अगर हम मल्टी मल्टीपल यहाँ पे देखें तो यहाँ पे हम इसको इनहेरिट नहीं करते, हम यहाँ पे डायरेक्टली आपका सी के अंदर ही हम यहाँ पे लिख देते हैं ए एंड बी, यानी कि दोनों ही क्लास को हमने इनहेरिट यहाँ पे कर लिया है। तो सिंपल सा है, I hope आपको कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ में आया होगा। काफ़ी सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और पाइथन के अंदर काफ़ी इजी है इसको क्रिएट करना। तो इसी को अब हम यहाँ पे प्रैक्टिकली सिस्टम पे भी करके देखते हैं।
थ्योरेटिकली तो हमने यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझा इनहेरिटेंस का, तो इसको अब हम यहाँ पे प्रैक्टिकली भी देख लेते हैं। तो टॉपिक है हमारा इनहेरिटेंस। तो सबसे पहले हम सिंगल इनहेरिटेंस या सिंपल इनहेरिटेंस यहाँ पे देखते हैं, जिसमें केवल टू क्लासेस यहाँ पे इन्वॉल्व होंगी। तो मैं यहाँ पे एक क्लास क्रिएट कर लेता हूँ क्लास ए, एंड इस क्लास के अंदर एक मैं एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ ए क्लास का फंक्शन, यानी कि ए एफ मैं लिख देता हूँ। एंड इसके अंदर चलिए सेल्फ नहीं लिखते, केवल एस लिख के भी हमारा काम यहाँ पे हो जाएगा, क्योंकि केवल एक वेरिएबल नेम आपने देना होता है। तो इसमें मैं लिख देता हूँ दिस इज़ फर्स्ट क्लास, ये आपका पहली क्लास है। एंड देन अगेन हम एक और क्लास यहाँ पे क्रिएट करते हैं क्लास बी, एंड इसके अंदर हम लिख देते हैं डेफ, ये है बी क्लास का फंक्शन, एंड इसके अंदर भी केवल एस लिखते हैं हम, एंड इसमें हम लिख दे मैं लिख देता हूँ दिस इज़ सेकेंड क्लास, ये जो है सेकेंड क्लास है।
तो दो क्लासेस हमने क्रिएट करी। अब सिंपली हमने इनहेरिट करना है तो बी क्लास में हमने ए को इनहेरिट कर लिया। काफ़ी सिंपल है पाइथन के अंदर। और अब हम यहाँ पे बी क्लास का एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। फॉर एग्जांपल पी नाम से, आप किसी भी नाम से बना सकते हैं। तो बी का हमने ऑब्जेक्ट बनाया, लेकिन बी हमने इनहेरिट किया है, इसी वजह से हम अगर ए क्लास का जो फंक्शन है इसको एक्सेस करना चाहें तो हम कर सकते हैं, और बी क्लास के फंक्शन को तो हम यहाँ पे ऑलरेडी कर ही सकते हैं। तो सिंपल सा है। तो ये हमारा सिंगल इनहेरिटेंस का एग्जाम्पल है। तो देखिए this is first class, second class. अब ऑब्जेक्ट जो बना है केवल एक क्लास का बना है, सेकंड क्लास का, लेकिन इनहेरिटेंस की वजह से हम इसको यूज़ कर पा रहे हैं। इसके अलावा मल्टी लेवल को अगर हम समझें तो एक और क्लास हम बना लेते हैं सी क्लास, एंड इसके अंदर हम इनहेरिट करते हैं बी को। तो देखिए ये मल्टी लेवल है, ए को इनहेरिट किया बी, बी ने, एंड बी को इनहेरिट किया सी ने। तो सिंपल सा है, डेफ हम यहाँ पे लिख देते हैं, ये है सी क्लास का फंक्शन, एंड इसके अंदर भी सिंपली मैं लिख देता हूँ दिस इज थर्ड क्लास. तो दिस इज थर्ड क्लास, ये हमारी थर्ड क्लास हमने क्रिएट करी है। तो यहाँ पे अब अगर मैं यहाँ पे सी क्लास का फंक्शन क्रिएट करता हूँ तो ये दोनों फंक्शन तो हमारे एक्सेस हो ही सकते हैं, और साथ ही में जो इसका अपना फंक्शन है उसको भी हम कॉल करके देखते हैं, तो तीनों ही फंक्शन हमारे यहाँ पे एग्जीक्यूट होंगे। तो ये हमारा एग्जाम्पल हो गया मल्टी लेवल का। इसके अलावा अगर मल्टीपल हमने करना हो तो यहाँ से हम हटा देते हैं आपका ए को, यानी कि ए को हम इनहेरिट नहीं कर रहे, दो इंडिपेंडेंट क्लासेस हैं, एंड यहाँ पे हम ए कॉमा बी लिख के दोनों को ही यहाँ पे इनहेरिट करते हैं। जैसे आपका चाइल्ड के अंदर आपका फादर एंड मदर दोनों की ही प्रॉपर्टीज़ आपकी इनहेरिट होती हैं। फॉर एग्जांपल आपका आई कलर है या हाइट है, तो वैसे ही यहाँ पे हमने दो अलग अलग क्लासेस को इनहेरिट करके एक बेस आपका एक चाइल्ड क्लास में या सब क्लास में इनहेरिट कर लिया है। तो देखिए सिंपल सा है, अभी भी हमारा जो वर्क है वो सेम तरीके से चल रहा है। तो आई होप आपको पाइथन के अंदर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग के अलग अलग फीचर्स यहाँ पे समझ में आए होंगे और साथ में इनहेरिटेंस भी समझ में आया होगा। तो इसी के साथ हमारी ये वीडियो भी खत्म होती है, वीडियो नंबर 36।